Hello friends, welcome to drama reviews, The Silent Sea Part 1 Part 1 की starting में हमें एक spaceship दिखाय जाता है, जहां कोई दूरगर्टना हुई थी कुछ प्रॉब्लम की वज़ह से वो spaceship crash हो गया था कैपनों सब लोग सब सर्कुट चेक कर रहे होते हैं पर कुछ भी काम ने कर रहा होता Spaceship उल्टा हो गया था जैसे ही बैल्ट उपन करती हैं और गिर जाती है सारे सिस्टम शटडाउन होने लगते हैं इन लोगों ने मून पर लैंड किया था इसके बाद हमें एक ऐसा टाइम दिखाया जाता है जहां परारत पर बारिश नहीं होती थी पर प्रॉब्रम बहुत बढ़ती जा रही थी कॉमेंट ने पालतु जानुर को पालने के लिए भी मना कर दिया था पानी का डिस्ट्रिबूशन कार्ट के जरिये हो रहा था पानी के लिए लोगों को लंबी-लंबी लाइंस पे खड़ा रहना पड़ता था दोक्टर सॉंग एक काबिस अंडिस थी वो बहुत रिसर्च कर चुकी थी उनकी में रिसर्च वाइल अनिमल के नेचर, पेल फोदों और बानी के बारे में थी पहले वो स्पेस पर रिसर्च किया करती थी पर धरती की कंडिशन को देखकर उनने धरती पर रिसर्च करने लगए मिस्टर गेम डोक्टर सॉंग के पास साकर उनने स्पेस में जाने का ओफर देते हैं वो पांत साल बाद डोक्टर सॉंग से मिल रहे थे डारेक्टर चोई उस मिशन के इंचर्च थी उन्होंने ही Dr. Song का नाम recommend किया था इस mission के लिए पहले Dr. Song इस mission के लिए मना कर देती है पर बाल के space station का नाम सुनकर मान जाती है Dr. Song के पास एक pet होता है उन्होंने उसे सबसे चिपा रखा होता था उनकी बहन बाल के station की in charge scientist थी बान सल पहले radiation की leak होने की वज़े से पूरे crew की मौत हो गई थी एक भी survival नहीं मिल पाय था इसलिए मिस Song अपनी बहन की मौत का reason जाने के लिए वहाँ पर जाने के लिए मान जाती है वो time से पहले ही उस जगा पर आ जाती है जहां पर उनको सब सिखाया जाता था सबसे पहले वो mission के captain Han से मिलती है Dr. Song किसी से ज़्यादा बात नहीं करती थी इसके बाद बाकी के एक room member दिखाया जाती है इसमें एक engineer, Ryu, दो military person, Gong, Ohantra, Kimson और Dr. Hong, Gong और दो pilot होते हैं Dr. Hong, Dr. Song से मिलती है Dr. Song के पास फानी का golden card होता है Dr. Hong उसे देखकर बहुत हैरान होती है Dr. Hong की Dr. Song से बात करना चाती थी पर Dr. Song इंटरस्टी नहीं होती इसके बाद आरेक्टर चोई और Mr. Kim आ जाते है Mr. Kim सब उन्हें बताते हैं कि उन्हें मूँ पर क्या करने जाना है पाल के station center moon पर होता है 5 साल पहले radiation की वज़ा से उस station के सब लोग मर गए थे अब उन्हें वो station हमेशा के लिए बंद करना है पर वहाँ से capsule लेकर आना होता है वो से लाना असान नहीं था उस capsule को बहुत low temperature पर रखना पड़ता है तब ही उसके अंदर जो material है वो stable रह सकता था डॉक्टर सॉंग पूछती है कि उसके अंदर क्या है पर किसी को पता नहीं होता capsule के samples तीन जगा पर उस पेस station में पड़े होते है डॉक्टर सॉंग को दुबारा कहती है कि अगर हमें पता ही नहीं होगा कि वो substance क्या है तो हम उसे कैसे safely लेकर आएंगे पर डारेक्टर चोई उन्हें कुछ नहीं बताती कैप्टर हान इस mission की चार्ज होते है डॉक्टर सॉंग को याद आता है कि 5 साल पहले डारेक्टर सॉंग के पास डारेक्टर चोई golden card लेकर आये थे कि उसकी sister की death के बाद उसे दिया गया था पर डारेक्टर सॉंग इस बाद से खुश नहीं होती वो अपनी भेन को बहुत याद करती जाती है सब मीटिंग से जले जाते हैं पर डारेक्टर सॉंग मिस्टर हान को रोकती है और कहती है कि आपके हर mission में क्या information छेपाई जाती है अगर information पूरी नहीं होगी तो हमें सिर्फ 10% ठी chances है कि हम सारे वापिस आपाएंगे आपको सब information पता होनी चाहिए ताकि हम safely वापिस आजाए कैप्टन हान कहते हैं कि ये सब जगह होता है चाहिए वो आर्थ पर हो या आर्थ के बार डॉक्टर सॉंग कहती है कि अपसे मैं आपसे कोई question नहीं पूछोंगी मैं सिर्फ वही करूंगी जो मुझे कहा गया है कैप्टन हान पूछते है कि आप सच में अभी हमारे साथ आ रही है पर हैं मिस्टर होंग ने वाले स्टेशन बनाया था सब को डाउड था कि वो लोग कुछ चुपा रहे है Captain सब सिस्टम चेक करता है तबी Space Craft में प्रॉब्लम आ जाती है उनके पास 7 मिनट होते है Captain मॉडूल को रिलीज करने को कहता है Space Shuttle नीचे किनने लगता है और सिस्टम स्टार्ट नहीं हो रहा होता Shuttle में कुछ प्रॉब्लम आ गई थी वो Crash Landing करते है उनका Space Shuttle मुन के एक सिरे पर आकर रुख जाता है सब बहार जाने के लिए तैयार होते है पर डोर ओपन नहीं होता जैसे ही वो ओपन करते है Shuttle डिस्पैलेंस हो जाता है सब लटक जाते है एक हैपी चीज बाहर शीशे पर लगती है शीशे तूट जाता है सब गिरने लगते है डोक्टर सौंग बाहर की तरफ लटो जाती है पर कैप्टर उसे बचा लेते है सब बाहर आ जाते है उसके बाद शटर नीचे गिर जाता है अब सब को साड़े साथ किलोमीटर पैदल चलना होता है मिस्टर वांग भी उनके साथ होते है पर उन्हें बहुत चोटे आई होती है सब पैदल चलना शुरू करते है सब के पास अक्सीजन की कमी होने लगती है वो लोग स्टेशन तक पहुंच जाते है पर मिस्टर वांग की तबियत खराब हो जाती है अक्सीजन की कमी होने लगती है मस्टर वांग की देथ वहीं पर हो जाती है सब उनके पास आते हैं और फिर अपनी जर्नी शुरू करते हैं और स्टेशन में पहुंचते हैं वो लोग जल्दी से जल्दी अंदर जाना चाते थे ताकि अक्सीजन को फुल कर सके डालने से पहले वो अपनी महन को याद करती है उसकी महन मून के गटों को साइनलिसी कहती थी सब लोग अंदर जाकर अपना उक्सीजन टेंक फिल करते हैं उसके बाद पाबर उन करते हैं ग्रविटी को सही करने के लिए सब स्टेशन के में डोर को उपन करते हैं और अंदर जाते हैं उन्हें कमांड सेंटर में जाकर में सप्लाई ओन करनी होती है अंदर जाते ही उन्हें एक सोलजर की लाश मिलती है वो उसकी बोडी को स्केनर से स्केन करते हैं उस बंदे की मौत से ऐसा लग रहा था जैसे पानी में डूमने से हुई हो पर किसी को डॉक्टर होंग की बात पर यकिन नहीं होता डॉक्टर सौंग भी यही कहती है पर कैप्टन सब को आगे बढ़ने के लिए कहता है सब वहां नोटिस करते हैं कि रिडिशन लेवल सही होता है फिर वो सब सोचते हैं कि वो बंदा आया कहां से पर किसी के पास से इस बात का आंसर नहीं होता सब संधेरे में चले जा रहे होते है उन सब को लग रहा होता है कि कवर्मेंट की रिपोर्ट जूठी है वहां कोई रिडिशन लिकेज नहीं हुआ था कैप्टन उन्हें ये सब बाद में करने के लिए कहता है और अंदर जाकर पहले अपना काम करने के लिए कहता है डॉक्टर सॉंग में रिज़न ढूटना चाती थी पर सब को कैप्टन की बात माननी पड़ती है सब कमांड सेंटर में जाते है सब में सप्लाइड ढूटते हैं और ओन करते हैं कमांड सेंटर से मुन बहुत सुन्दर लग रहा होता है में सप्लाइड के ओन करते ही लाइट सोन हो जाती है ऑक्सिजन लेवल भी सही हो जाता है जीजु को अजीब लगता है कि वो वर्किंग स्टेशन को क्यों बंद कर रहे है सबसे पहले डॉक्टर सॉंग अपना हैलमेंट उतारती है और कहती है कि यहां सब कुछ कड़वड है हमें फूरे स्टेशन को ढूणना चाहिए हान कहता है कि हमारा मिशन पांच साल पहले हुए हाथ से को रीजन ढूणना नहीं है और सिस्टम को चेक करने के लिए कहता है सब सिस्टम सही से काम कर रहे होते है पर कम्म्निकेशन सिस्टम डाउन होता है सब स्टेशन के वर्चुल मैप को देखते है और हान टीम बनाता है उस capsule को लाने के लिए पर डॉक्टर सॉंग यहाँ लूना को डूनने आई थी मिस्टर वांग ने सबको आर्थ पर ही एक virtual map दिखा कर सब स्टेशन समझा दिया था डॉक्टर सॉंग ने भी पूरा map memorize कर लिया था और लूना को डूनने के लिए मिशन पर काम कर रही थी कैप्टन हान सबको टीम बनाकर तीनों storage पर बेजता है एक टीम में वो खुद डॉक्टर हॉंग और इट को होते हैं दूसरे में सुन, सोचन, रियू और इवन होते हैं इसरे में गॉंग और जीजू और डॉक्टर सॉंग होते हैं डॉक्टर सॉंग सबको बताती है कि अगर सैंपल पर green light जल रही हो तो ठीक होगा नहीं तो खराब हो गया होगा और सैंपल को बहुत low temperature पर रखना होता है डॉक्टर सॉंग जाने से पहले सोचन से बूछती है कि बायमेट्रिक चिप सब लोगों को दी जाती है जो space में आये होते हैं तो ये चिप से उन 5 सल पहले लोगों को भी रूण सकते हैं वहां कहता है पर कहता है कि accident की वज़़स से शायद वह तूट गई होगी फिर सब capsule लेने चले जाते हैं जाते वक्त जीजू डॉक्टर सॉंग को captain हान के बारे में बता रहा होता है पर डॉक्टर सॉंग इस बात पर interested नहीं होती डॉक्टर हॉन स्टोरेज तक पहुँछ जाते हैं पर गेट ओपन नहीं होता तोनों बहुत जोर लगाते हैं तब भी गेट ओपन हो जाता है बहाँ सारे क्रू मेंबर्स की लाशे होती है सब को देखने से ऐसे लग रहा होता है जैसे डूमने से उनकी मोत होई हो वो ये बात सब लोगों को पताते हैं दोक्टर सॉंग, दोक्टर होंग को स्कैन करने के लिए कहती है दोक्टर होंग जब स्कैन करती हैं तो दोक्टर सॉंग उन से पूछती है कि वहाँ कोई जिला हुआ निशान है किसी पर भी दोक्टर होंग मना करती है डॉक्टर सॉंग को अटॉपसी करना चाती है पार कैप्टर हानुने मला करती है और मिशन पर ध्यान देने के लिए कहते है डॉक्टर सॉंग को जाते वक्ट बेस्पन में कुछ दिखता है मिस्टर वांक ने उसे बताया था कि नूला बाले स्टेशन का डाटा स्टोरेज का नाम है वो बेस्मेंट में स्टोरेज उडने जाना चाती थी पर जीजू उसे अपने साथ ले जाता है दूसरी टीम जब स्टेशन 2 की तरह पहुँचती हैं तो वहां भी कुछ नहीं होता Station 1 और Station 2 दोनों खाली होते है सब capsule तूटे वो होते है Storage 2 में भी एक dead body होती है सोचन जब dead body के हाथ में देखता है तो उसे एक capsule दिखता है वो उस capsule को उठाता है वो भी खाली होता है पर dead body की वज़ाज से उसकी आँख में कुछ चला जाता है इदर Jisoo सबसे जूट बोलता है कि Detector ने कोई moment record की है गोंग उसे देखने चाता है और Detector को चेक करता है और दोनों को वहाँ रुखने के लिए कहता है Jisoo Doctor Song को भी basement को चेक रिखने के लिए कह देता है और वो वहाँ से चली जाती है Jisoo अकेले Storage 3 में आता है और किसी को मैसेज करता है जीजू को वहाँ कुछ नहीं मिलता वहाँ भी कोई कैपसुल सही होता कैप्टन हान भी स्टोरेज 3 की तरफ निकलते है मिस्टर केम ने डॉक्टर सॉंग को बताया था कि डाटा स्टोरेज का निशान उपर नहीं नीचे है असली डाटा स्टोरेज नीचे है बेस्मेंट में डॉक्टर सॉंग को डाटा स्टोरेज नहीं मिलता जीजू को नीचे एक चिपा हुआ सैंपल मिल जाता है तब ही उस पर कोई हमला करता है सुचन की तबियत खराब होने लगती है उसे दिवार पर एक स्टारफिज दिखाई देती है डॉक्टर सॉंग स्टोरेज ट्री की तरफ आती है जीजू अंदर से डॉर ओपन करता है पर उसे कोई बीचे से नीचे इच लेता है डॉक्टर सॉंग उसे डूणने जाती है पर कोई उसे उपर से नीचे फैक देता है और उसके हाथ से वो कैपसुल ले जाता है वो एंटिटी डॉक्टर सॉंग पर हमला नहीं करती तब ही गोंग आ जाता है और जीजू वहाँ मारा पड़ा होता है कैप्टन हान ने भी वहीं आ जाता है डॉक्टर हॉंग रेड़ बोडी को चेक करती है और कहती है कि फैक्चर की वज़े से उसकी मौत हो गई है वो सिरफ उपर गिरने की वज़े से नहीं मरा इवन और डॉक्टर हॉंग वहाँ से चले जाते हैं कैप्टन हान डॉक्टर सैंग से पुझताश करते हैं और अकेले जाने के बारे में भूजते हैं फिर उसके सूट पर लगा कैमरा ले रेते हैं और चेक करता है दर सूचन कमान सेंटर में आकर एक सीट पर बैट जाता है भागी सब लोग बाते कर रहे होते हैं कि सेंपल तो मिले नहीं अब क्या करेंगे जब वो लोग कैमरा चेक करते हैं तो उन्हें डॉक्टर सोंग की बार सच लगती है वो कैपसूल को देख लेते हैं कि कोई उससे उसके हाथ से ले गया था रियू कम्मुनिकेशन सिस्टम चेक कर रहा होता है पर कुछ भी काम नहीं कर रहा होता तब ही सुचन की तबियत खराब होने लगती है उसके मुझ से पानी निकले लगता है डॉक्टर हॉन और गॉंग उस जगह को चेक करने लगते है गॉंग कहता है कि वो यूमन नहीं होगा डॉक्टर सोंग कहती है कि उसे कैपसूल की वैल्यू पता है तो वो कोई इंसान ही होगा तब ही सुचन की ख़बर उस तक आ जाती है वो लोग डर जाते हैं और डॉक्टर हॉनग को बुलाते हैं डॉक्टर हॉनग उसे सूट पहने और मास्क लगाने के लिए कहती है डॉक्टर हॉनग आकर सुचन को चेक करती है और बर संपल लेती है पर वो उसे बजा नहीं पाती डॉक्टर सॉंग और कैप्टन हान भी तब तक महाँ पहुँच जाते है सुन में बहुत परिशान होता है सुचन को ऐसा लगता है कि जैसे वो पानी में डूब रहा है और उसकी देत हो जाती है सुन इस बात से बहुत उदास हो जाता है बाकी सब को समझ नहीं आता कि यह सब क्या हुआ और यह किस तरह का वाइरस है होंग सुचन की आठाप्सी करना जाती है हान सुन से ही इस बात की परमेशन लेता है वो वज़ा को जानने के लिए परमेशन दे देता है डॉक्टर सॉंग और डॉक्टर हॉंग साथ में होते हैं डॉक्टर सॉंग डॉक्टर हॉंग को data storage के बारे में बता रही होती है तब ही Captain Han वहाँ आकर autopsy के लिए कहता है डॉक्टर सॉंग भी उससे पहले की direct bodies की sample इकठे करने की permission मागती है Captain Han कहता है कि आपको permission की क्या जरूरत है आप तो खुद ही काम कर रहे हो अगर question पूछेंगे नहीं तो answer कहां से मिलेगा इधर Captain बाकी सब को उसके साथ capsule को ढूणने के लिए चलने को कहता है डॉक्टर सॉंग डॉक्टर हॉंग लैब में होती है इंजिनियर जू कम्यूकेशन को चेक कर रहा होता है बाकी तीनों उस जगा में जाते हैं जहां कोई capsule ले गया था डॉक्टर सॉंग गो टॉपसी करने लगती है कॉंग पी वही होता है डॉक्टर सॉंग कहती है कि ये वाइरस काफी तेजी से फैलता है फिर वो दोनों सेंपल लिकटे करने चले जाते है डॉक्टर होंग अकेले ही होती है वो तीनों चेंबर में ढूंड रहे होते है उन्हें वहाँ सिरफ द्रोइंग मिलती है तब ही उन्हें कोई signal लाते हुए दिखता है वो उपर चेंबर में होता है और उनके पास से गुजर जाता है वहां पर रास्ता बंदो जाता है डेय्टbourg सॉंग सैंपल इकठा कर रही होती है डॉक्टर होंग उन्हें बुलाती है डॉक्टर सॉंग इवन को सैंपल इकठा करने का क्या हैकर वहाँ से जली जाती है वो data storage को ढूणने जाती है पर वो नहीं मिलता डॉक्टर सॉंग वापिस आकर events से sample लेती है communication अभी भी नहीं चल रहा होता सब वापिस command center की तरफ आते है वो लोग sample लेकर आ जाते है डॉक्टर हूंक उन्हें बताती है कि सूजन की मौत पानी की वज़े से हुई है जैसे पानी में डूमने की वज़े से होती है उसके internal organ में पानी भर गया था जैसे डूमने पर होता है डॉक्टर सॉंग कहती है कि बाकी bodies में भी same symptoms थे डॉक्टर हूंक को समझ नहीं आ रहा होता कि इतना पानी अंदर से कैसे आया उसकी body में इतना पानी कहां से आया डॉक्टर सॉंग सब blood sample को चेक करती है पर उसे कुछ नहीं मिलता कोई virus, कोई infection नहीं होता डॉक्टर सॉंग उसे सूजन का blood देती है इदर communication को ठीक करने के लिए किसी को बहार जाकर channel change करना होता है और रियू को उसके बाद इस system reboot करना होता है कैप्टर हान बहार जाने के लिए मान जाता है कैप्टर हान और डॉक्टर के पास आकर पूछते हैं कि कुछ मिला और बताते हैं कि वो communication से ही करने बहार जा रहे है कैप्टर हान वहां से जाने लगते हैं डॉक्टर सॉंगों ने रोकती हैं और कहती हैं कि उस survival ने उस पर attack नहीं किया तो अगर आपको वो मिले तो distance बनाई रखिएगा वो एक survival है पर हान को उसकी बात पर यकिन नहीं होता कि कोई 5 सल तक यहां पर कैसे रह सकता है डॉक्टर सॉंग कहती हैं अगर उसके पास राशन और वाटर होगा तो वो रह सकता है कैप्टन हान कहते हैं कि उसने हम पर attack किया अगर survival होता तो हमारा welcome करता इसके बात कैप्टन हान बाहर के लिए ready होते हैं कैप्टन हान का यहां आने का अपना reason था उनकी बेटी बहुत बिमार थी उनके कार्ट पर जो facility उनकी बेटी को मिल रही थी वो पूरी नहीं पढ़ रही थी उन्हें higher level का कार्ट चाहिए होता है जो भी यहां आएगा उसे higher level का कार्ट मिल जाएगा इसलिए वो यहां पर थे जब डॉक्टर सॉंग सुचन के blood को चेक करती है तो उन्हें उसमें water दिखता है जो weight में simple water से heavy था वो बिलकुँ साफ पानी था जिसमें किसी तरह का किटानू नहीं था यह जल्दी water से froze हो जाता है कैपटन हान नीचे देखते है जहां उन्हें जाना होता है वो रस्सी से लटर कर जाने लगते है तब भी जो lift होती है उपर आने लगती है और कोई भी उसे control नहीं कर पा रहा होता वो बहुत speed से आती है कैपटन move हो जाते है वो lift उनकी रस्सी को ले जाती है पर कैपटन बच जाते है उन्हें रस्सी छोड़ दे थी तब भी गौंग उपर से दूसरी रस्सी फैकता है पर lift नीचे गिरने लगती है कैपटन हान भी नीचे गिरने लगते है पर वो अरसी को दूसरा सीरा कहीं और पर लटका देते हैं इसलिए बच जाते हैं वो बेहोश होने लगते हैं तब ही उन्हें अपनी बेटी की याद आती है कि उन्हें ये सब उसके लिए करना है वो जागते हैं और पैनल शिफ्ट करते हैं पर अक्सीजन बहुत कम हो जाती है, वो वहीं भी भी होश हो जाते है नहीं मिलता, जब कैप्टन वापिस कमांड सेंटर में आते हैं, तो वहां सब परिशान होते हैं, कि सब ट्राई कर लिया, पर कम्मिनिकेशन क्यों नहीं लग रहा, वो लोग अब किसी को भी सिगनल नहीं बेज पा रहे होते, तब ही उन्हें कोई सिगनल मिलता है, जो यहां कोई ही होता है, वो स्टोरेज 3 में होता है, जहां जीजु की लाश होती है, सब आज आते हैं, स्टोरेज 3 में कोई नहीं होता, वो सिगनल जीजु की बॉड़ी से आ रह थे, उसके पास से कम्मिनिकेशन डिवाइस थी, कैप्टन उसे टोड लेता है, उसने किसी को अपनी activity का message भेजा था हान उस device को रियू को दे देता है अर्थ से communicate करने के लिए इसके बाद हान सॉंग से पूछते हैं कि आपको क्या पता चला वो बताती है कि सबकी मौत अंदर पानी की मात्रा जादा होने की वज़े से हुई है रियू उस device की मदद से communication करने में सफल होता है सब पुछ हो जाते है सॉंग को किसी की आहट आती है Captain Director चुई से को record Dr. Song को किसी की आहट होती है Captain Han Director चुई को record देते है बसुन कर दुखी हो जाती है फिर Han पूछता है कि आपने ही last moment पर जीज़ को बेजा था Director चुई कहती है कि यह सब high level का decision था उन्होंने ही हो सकता है यह सब करने के लिए बेजा हो उसे पर Han को उस पर शक होता है फिर वो उसे उस interior को मानने के लिए और जल्दी से capsule वापिस लाने के लिए कहती है फिर Han यह सब करने के लिए level 1 की security का access मागता है इसके बाद Dr. Song एक जगा आती है जहां उसे नीचे डारा सुरज का निशान मिल जाता है पर वहाँ पर 11-1 की security होती है Dr. Hong और Dr. Song को बलाती है बाकी सब लोग नए ship के आने का वेट कर रहे होते हैं फिर Mr. Han डारेक्टर चॉई को survival की बात बताता है जिस पर उसे युकिन नहीं होता Captain Han उसे कहता है कि यहां कोई radiation leak नहीं होई थी जिस पर वह असती है Captain Han उसे कहते है कि अगर आपने कुछ चिपाया तो मेरे लिए ये mission Q की life से ज़्यादा ज़रूरी नहीं होगा वह भी यही कहती है कि वह कुछ नहीं चिपाया रही Dr. Song उस water की drop पर अपना एक बूंत blood ढालती है वह water multiply होने लगता है Dr. Hong डर जाते है सब extinguisher से उस पानी को जमा देते है वह multiply होना बंद हो जाता है अब उन्हें सुचन और बाकी सब की मौत का राज पता चलिया था इदर बाकी सब उस intruder को ढूनने और सेंपल को इकठा करने का प्लान बनाते है तब ही Dr. Song का आकर ये सब बताती है कि water की सेंपल है और ये सब कैप्टन को पता था Mr. Kim और Joy उन्हें आर्थ पर ही टूनर वाटर के बारे में बता दिया था जिससे Dr. Song की मैंग ने टूना था ये सब अब हो सब को बता देता है पर Dr. Song कहती है कि वो water multiply होता है और उसने ही सब की जान ली है Dr. Song कहती है कि अगर हम इस multiplication को कंट्रोल ना कर सके तो सब बेकार होगा यही मेरी बेहन चाती थी अब सबको पता जल जाता है कि Dr. Song अपनी बेहन की वज़ा से वहाँ आई होती है उसकी बेहन नहीं उसे बताया था कि गलीलियों ने मून के गड़ों को साइलेंट सी का नाम दिया था और Dr. Song से प्रॉमिस किया था कि वो एक दिन वापिस आर्थ पर पानी ले आएंगी और उसने वो पानी ढून लिया सब वाटर के बारे में बात कर रहे होते हैं कोई कहता है कि अगर यह पानी कंट्रोल आ गया तो हमें कभी बिना पानी के नहीं रहना होगा सब नॉर्मल हो जाएगा Dr. Song कैप्टन हान से बात कर रही होती है Dr. Song और इंफॉमिशन जाती थी पर कैप्टन हान कहता है कि मैं तब भी तुम्हें ट्रीम में नहीं लेना चाहता हूँ तुम यहां क्या कर रही हो वो कहती है कि मेरी बेहन ने मुझे यहां बुलाया है फिर उससे लेवल वन सिक्योर्टी का एकसेस करने को कहती है वो दोनों डाटा स्टोरेज को अलोक करने आते हैं फिर दोनों अंदर जाते हैं वहां बहुत सारा डाटा होता है और उन्हें जमीन पर एक पोदा दिखाए दे जब वो उस पाइप को खोलते हैं तो वहां पर बहुत सारे पोदे होते हैं यहां पर पार्ट वर्न ओवर हो जाता है थेंक यू थेंक यू पर वाचिंग